ये कहानी 16 साल के लड़के रोजन पे आधारित है जो अपनी घर के सारी आउरतों के साथ घपा घप करके उनको प्रेगनेंट कर देता है और वो अपनी इस महान काम को कैसे अंजाम देता है वो हम आज की इस एक्स्प्लेनेशन में देखने वाले हैं आज मैं जिस मूवी को ए जिसे घर आ रहा था तब उसके घर की एक मेंड मिस लपी तो अपने घोडा गाड़ी से उसे घर ले आ रही थी और घोडा गाड़ी चलाते समय मिस लपीते के हिलते हुए पपीते देखके रोचर उसे घूर ने लगता है ये चीज मिस लपीते भी नोटिस करती है लेकिन व जब रोजर की मासी मारगरीटा उसे बोलती है कि इस उमर में ये सब चीस नॉर्मल है, और यह कह कि वो रोजर की पैंड साफ करने लगती है, रोजर की एक चोटी बहन भी थी, जिसका नाम भरता था, उसके बाद भरता रोजर को जंगल मेले जाती है, जहां मिस लपीते भी थ तब ही मिसला पीदा रोजर के सामने ही साइड में जाके हलके होने लगती है और ये देखकर रोजर के आँखें बाहर आ जाती है उसके बाद रोजर को किसी के चिलाने के आवाद सुनाए देती है और जब रोजर वहाँ पर देखने के लिए जाता है तब उसे वहाँ पर उसी के घर की एक मेड उरसीला किसी और के साथ जंगल में मंगल करते हुए दिखाई देती है जिसके बाद रोजर वहाँ से भाग जाता है क्योंकि उसे लगता है कि वो एक गलत दुनिया में आ गया है उसके बाद सीन स्विच होता है और हम बूरी फैमली को एक साथ खाला खाते हुए देखते हैं जहां हम वीवर को पता चलता है कि रोजर की मा काफी स्ट्रिक्ट है शाम को रोजर जब सोने की कोशिश कर रहा था तो उसे बाहर से कुछ आवाजे सुनाए देती है और जब वो कमरे से बाहर आता है तो वो देखता है कि एक नौकरानी गोडी बनकर खड़ी है और कोई उसकी पीछे से बचा रहा है और ये देखने के बाद रोजर की फटके चार हो जाती है और रोजर वावस होने के लिए चला जाता है और बिस्तर में उसकी छोटी बेंट बरता चुपी हुई थी तब बरता उसे बताती है कि मिस लपीते ने मुझे बताया है कि हमारी मासी मारगरिटा अभी वे वर्जिन है जिस पर रोजर उसे पूछता है कि वो अभी तक वर्जिन क्यूं है जिस पर बर्था उन्हें मताती है कि उन्हें मर्दों से डर लगता है और इसलिए उन्होंने अभी तक शादी नहीं की है तभी वहाँ अचानक से नैनी केट आ जाती है और केट का काम मर्था का दीख भाल करना था बर्खा के वहाँ से जाने के बाद केट रोजर का प्लैंकिट हटाती है जिस पर रोजर अक्चानक से डर जाता है क्योंकि रोजर का पपू खड़ा हो गया था और उसे देखने के बाद केट भी थोड़े बहुत मज़े ले लेती है अगले दिन बर्था रोजर को एक नदी के किनारे ले जाती है जहां उसकी घर की सारी मेट एक दूसरे से नहते नहते अपनी सीक्रेट शेयर कर रही थी बर्था और रोजर अपने घर के चार मेट को छुपके से देख रहे है तभी नदी के किनाने तीन नमूने आ जाते हैं और ये तिनों भी रोजर के घर में काम किया करते थे और वो तिनों भी अपना पपु बाहर निकाल के मेड के सामने ही हलके होने लगते हैं और वो अपना स्पाइडर मैंड मेड को दिखाने लगते हैं तभी उर्सला बोलती है कि तू सेर्टों में सवाशेर हूँ। तभी उर्सला उन तीनों को अपना पिछवाड़ा दिखाने लगती है। और उसके पिछवाड़े का दर्शन भरता और रोजर भी पेड़ के पीछे से ले रहे रहते है। अगले सीन में रोजर की बड़ी बैन एलीसा अपने पापा के साथ आती है। और सब लोग उसका वेलकम करते है। एलीसा आते ही सब लोगों से गले मिलती है। और जब रोजर की बारी आती है तो वो उसे फोरेट किस करके वहाँ से चली जाती है। जिस पर रोजर सुचता है कि मेरे अंदर काटे लगे थे क्या तभी परता रोजर को एक चर्च मिले जाती है जहां दोनों छट पर छिप जाते है तभी वहां मारगरीटा आती है और वो चर्च के पादरी से अपनी सारी बाते बताने लगती है और वो पादरी से बोलती है कि जब से रोजर यहां आया है तब से मैं उसके साथ सपने में धक्का पेल करती हूँ ये सारी बाते रोजर भी सुन रहा था ये सुनने के बाद रोजर बहुत ज़्यादा खूश होता है और बहुत ज़ादा एकसाइटीड हो जाता है जिसके बाद वो पादरी के बगल में गिर जाता है और पादरी इन दोनों को रोजर के मां के पास ले जाता है जिस पर रोजर की मां पादरी से बोलती है कि आप ही बताएए मैं इन दोनों के साथ क्या करूँ जिस पर पादरी बोलता है कि आप रोजर की पिछवाड़े पे मार मार के उसके पिछवाड़े बंदर की तरह लाल कर दो तब ही इसे समझ आएगा और ये का मारगरीटा अपने सुद्ध हाथों से करेगी तो इसे जादा मजा आएगा रोजर की मा मारगरीटा से बोलती है कि तुमे एक हंटर लो और शुरू हो जाओ पहले तो मारगरीटा ये करने से मना करती है लेकिन रोजर की मा के फोर्स करने के बाद हो ऐसा करने लगती है और वो रोजर की पिछवाड़े पे मार मार के उसे बंदर की पिछवाड़े के तरह लाल कर देती है रात को सोते समय रोजर को फिर से बाहर से किसी की आवाद सुनाई देती है और जब वो अपनी कमरे से बाहर निकलता है तो वो देखता है कि उसकी मेंड हैलन किसी से ठुकवा रही थी और आज भी उसे बस हैली नहीं दिखती है उसके पीछे वाला बंदा बिल्कुल भी नहीं दिखता और इस बार रोजर अकेले इस नजारे का मज़ा नहीं ले रहा था बलकि मिस्टर फ्रैंक भी ये सब कुछ देख रहे थे तभी उस वक्त अचानक से रोजर के पास उर्सला आती है और वो उसे कहती है कि आओ में तुम्हारे पिछवाडे में मूव लगा दू इतना मार खाने के बाद दर्द भी बहुत जादा हो रहा होगा जिस पर रोजर उसे ऐसा करने से मना कर देता है उसके बाद रोजर उसे पूछता है कि हर रात हैलन को कोई पीछे से बजा रहा रहता है क्या तुम्हें पता है वो बंदा कौन है जिस पे वो रोजर को बोलती है कि हम मेड का टॉप सीक्रेट है तब रोजर को खयाल आता है कि उसने ये शो अकेले नहीं देखा था बलकि मिस्टर फ्रैंक भी इस शो को इंजॉय कर रहे थे जिसके बाद रोजर सीधा मिस्टर फ्रैंक के पास जाता है जहां मिस्टर फ्रैंक दूरबीन से मिया खलीफा को देखने की ख्वाईश में अपने पैंट में हाट डाल के अपने स्पाइडर मैन को तसली दे रहे रहते है और रोजर के आते ही मिस्टर फ्रेंक वहां से चले जाते है तब रोजर भी दूरबीन से देखने लगता है और उसे नीचे दो शादी शुदा एलियन को तडांस करते हुए दिखाई देते है तब रोजर को समझ आता है कि मिस्टर फ्राइंक अपने स्पाइडर मैन की मसाज क्यों कर रहे थे अगले दिन रोजर को एक किताब मिलती है जिसमें दा ग्रेट सनी लियोनी की कहानी थी और रोजर उस किताब को बड़ी शिद दर्थ से छुपा लेता है और जाते वक्त उसे अपनी मॉम डैड के कमरे से घर-घर खेलने की आवाद सुनाई देती है और रोजर उसे लॉक वाली छेट से देखने लगता है तब ही उसे पीछे से एलिसा का फ्याल्जर रोणाल्ड उसे देख लेता है और वो रोजर को धपा कर देता है जिस पर रोजर उसे रिक्वेस्ट करता है और कहता है कि तुम इस बात को किसी को मत बताना इस बात पर रोणाल्ड भी इस बात का फायदा उठाता है और वो रोजर से अपनी काड़ी साफ करवाता है अगले दिन रोजर वही किताब घोडा गुदाम में पढ़ रहा होता है जिसमें सनी लियोनी की सफलता की कहान ली रिकी हुई थी और वो पढ़ने के साथ साथ वो अपने पपो को भी मसाज दे रहा होता है और तभी आचानक से वहाँ धारा भाई जोगंदर का फ्रेंच वरिजन आ जाता है और वो मौका देखते के साथ ही हेलन को आधा खिडगी के अंदर रो आधा बाहर फसा देता है और वो बाहर जाके साइट से हेलन की गेलन में पानी भरने लगता है तभी हेलन की नज़र रोजर पर पढ़ती है और वो उससे हेल्प मांगने लगती है जैसे ही रोजर उसकी मदद करने के लिए जाता है तभी हेलन उसे बोलती है रुको जरा रुको जरा सबर गुर। और गेलन में पानी भरने दो तभी रोजर निकल के बाहर देखने जाता है कि हेलन के गेलन में पानी कौन भर रहा है लेकिन तब तक जोगिंदर भाई अपना काम कर चुके थे अगली सीन में रोजर अपनी फैमली के साथ बैठा था जहां रोलांड रोजर को अपनी चूते सा जिसके बाद रोजर अपनी सनी लियोनी वाली किताब को अपनी बेहन की किताब से बदल देता है। और वो मिस लपीते की पीछे उसके पपीते दाने जाता है। जिसे पे मिस लपीते उसे पहले मना करती है। में इंख मैं नियम धा कि वार में जाने से पहले वो लोग सब लोग अपनी बीषी को टीवी के सामें गोडी बनाएंगे जिसके बाद सब्लोग रात में लेजा dus उसकी बजाने लगते हैं जिस पर रोजर सोचता है कि बस ये आज रात की चान्नी है और इसके बाद तो इनकी पिक्चर मैं ही बनाऊंगा सबके युद में जाने के बाद सारी लेडी सकेली थी और रोजर सबसे पहले उर्सला के पास जाता है जहां वो उसे ले दे के घोड़ी बना ही देता है और वो उर्सला से ये भी कहता है कि मुझे तुम से प्यार हो गया है जिसके बाद उर्सला बोलती है कि सारे लड़के पहली बार चरम सुख लेने के बाद यहीं बोलते हैं अगले सिन में बर्दा रोजर से बोलती है कि पादरी मा से मिलने आये हैं जिसके बाद ये दोनों भाई बहन उन दोनों की चुपके से बाद सुनने लगते हैं जिसके बाद रोजर की माँ पादरी से बोलती है कि मेरा पती कभी मुझे घोडी बना के लेता है और कभी डौगी बना के इससे कोई पाप तो नहीं जिस पे पादरी बोलता है नहीं वो तुम्हारा पती है वो तुम्हारी घोडी बना के ले या डॉगी बना के इसमें कोई दिक्कत नहीं है लेकिन तबी रोजर की माँ रोजर को देख लेती है और वो बिना देर किये बहार आ जाती है अगले दिन बर्था की नैनी केट हमें दिखाए दी जाती है और वो नदी किनारे बैट के अपनी जुल्फिस सवार रही थी लेकिन तभी वहां रोजर भी आ जाता है और वो पानी में जंगली सुवर की तरह रेंगने लगता है पहले तो रोजर केट से मजे लेता है लेकिन जैसे ही वो देखता है कि वो भी राजी है वो मौके पे चौके मार देता है और वो दोनों वहाँ पर घपा घप करने लगते है अब रोजर पूरी तरह से ultimate हारामी बन चुका था जिस पर रोजर सोचता है कि अब सारी औरोतों का मटकन मैं ही फोडूंगा और अगले दिन रोजर का बाप वहाँ छुट्टी लेकर आ जाता है और रोजर देखता है कि मारगरिटा और केट उसके माबाप को घर घर खेलते हुए देख रहे है जिस पर रोजर उनसे कहता है कि तुमसे ना हुपाएगा और ये बोलके वो वहाँ से घर भी चला जाता है ये देखके उसके माबाप हैरान हो जाते है और रोजर को वहाँ से भगानी लगते है जिसके बाद मारगरिट अपने कमरे में सोने के लिए चली जाती है लेकिन रोजर उसके कमरे में उसे धपा कर देता है और उसे पूछता है कि क्या तुम्हारा गेम बजा देता हूँ जिसके बाद वो दो लोग अभागप करने लगते है उसके बाद हम फिर से हैलन को देखते है जो चाई नाशता लेकर आ रही थी लेकिन इस बार युद में जाने के वज़े से उसका बजाने वाला कोई नहीं था तब ही वो रोजर के कमरे में जाती है और रोजर उसे पीछे से पकड़ लेता है और वो उसे गोड़ी बना देता है अगले दिन रोजर एलिसा के पास जाता है जहां वो घोडो को घास खिला रही थी जिस पर रोजर उसे बोलता है कि मैं आज तेरी भी पिक्चर बनाऊंगा पहले तो एलिसा उसे ऐसा करने से मना करती है लेकिन थोड़ी दिर बाद बोलती है कि हाँ मेरी पिक्चर बनाओ और हाँ मुझे पिक्चर में घोडी का रोल देना जिसके बाद रोजर उसे भी घोडी बना देता है अब रोजर सारी औरतों की बीच पॉपिलर हो गया था इसके बाद सारी औरेते बारी बारी करके उसके पास काम 25 करवाने आती थी दिन बीचते जाते हैं और कि सिलसिला चलता रहता है एक दिन एलिसा रोजर से बोलती है कि मैं प्रेगनेंट हूँ तभी रोजर देखता है कि रोलांड भी वापस आ गया है क्योंकि अब यूद खतम हो चुका था उरसिला और मारगरिटा भी उसे बोलती है कि मैं प्रेगनेंट हूँ और ये सुनने के बाद रोजर के पैरो तले जमी नहीं किसक जाती है क्योंकि अगर उसके मॉम डैड को ये बात पता चली तो उसके मॉम डैड उसे ही घोडी बना देंगे तभी रोजर उरसिला से बोलता है कि एक नेल पॉलिश लेके आओ और वो उस नेल पॉलिश को एलिशा के बैड पे लगा देता है और बोलता है कि तुम कुछ भी करके रोनाल के साथ घपा घप कर लेना जिसे रोलांट को लगे कि एलिशा अभी भी वर्जन है उसके बाद वो अपनी मासी से बोलता है कि आप फ्रैंक से शादी कर लो वो आपको बहुत जादा पसंद करता है और ये सुनने के बाद वो दोनों शादी के लिए मान जाते है उसके बाद रोजर उरसला के पास जाता है और उसे शादी के लिए प्रपोस करता है लेकिन उरसला उसे मना कर देती है क्योंकि वो पहले से ही किसी और को पसंद करती थी और उसके बाद तीनों औरती की शादी हो जाती है और रोजर के कांट के बारे में किसी को कानोकार खपर भी नहीं होती और उसी रात रोजर फिर से या हैलन के साथ खपा-खप करता है और अगले दिन हैलन उसे बताती है कि मैं भी प्रेगनेंट हूँ लेकिन अब रोजर की स्कूल की छुटिया خतम हो चुकी थी इसलिए वो से बोलता है कि मैं तुम्हारे लिए भी एक अच्छा पती धूंड लूँगा जिस पे हेलन बोलती है कि तुम इसकी टेंचन मत लो क्योंकि मैंने सब लोगों के साथ घपा घप किया है और मैं इस पे किसी का भी नाम लगा सकती हूँ उसके बाद रोजर अपने पापा के साथ खुशी-खुशी वहाँ से चला जाता है और ये मूवी यहां खतम हो जाती है ऐसे ही और मूवी जानने के लिए इस पेच को लाइक करें धन्यवाद